प्लीज सब्सक्राइब आर चैनल लाइक, कामेंट और हिट बेल आइकान हलो स्टुडेंट्स, मैसेर दीपक यादो और स्वागत करता हूँ आप सबको आपके ही यूटूब चैनल सिख्छड अकड़िमी पर आज इस वीडियो में हम स्टेंडर फोर्थ का यहाँ पर परियोडिकल असेस्मेंट टेस्ट सोल करेंगे यूनिट टेस्ट फाइप आपका सब्जेक्ट मैथमेटिक्स, डिसमबर टूथाउजन ट्वेंटी का जैसा कि आप लोग जानते हो इस टेस्ट में आपको टाइमिंग वन आवर का दिया रहता है एंड मार्क्स टोटल रहते हैं 25 तो इस्टाट करने से पहले अगर आप चैनल पे नए हो या फिर चैनल को अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया है प्लीज फर्स्ट अफल सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को एंड बिल आइकन को प्रेस कर लीजिए एंड इस वीडियो को सभी के साथ से एर कर दीजिए ओके तो इस तरह से आपका कुछ पेपर दिखता है टोटल फाइब कोईस्टेन होते हैं फाइब क्येस्टेन के भी साते हैं तो आपको पता है किस तरह से पेपर होता है तो हम इसको solve करते हैं अब one by one question number one से start करते हैं तो question number one में आपको दिए गए do as directed इसमें दो question दिए गए first बोला है make a list of any four things round in shape see around you अपने आसपास देखके आपको कोई चार ऐसी वस्तुओं का मालनो नेम राइट करना है जिसका सेप कैसा हो सेप कैसा हो मालनो कोई भी मेंका लिस्ट आफ एनी फॉर थिंग्स मतलब सरकल हो जिसका सेप ठीके तो राउंड वाले हम लिग देते हैं आपके अस्पच टायर देखा होगा केरेड़ रोटिया बेंगल देखा होगा घर में कोई पहना हो तो ठीक हो defending डिसरए होती है मतलब सरकल hizo no 500kami क्या बोला है अबस जीजाइब शरकलि यापटन बनातोक्त अबनामाखं इस तरह से करके यह आपका एक पैटरन हो गया देन है को दूसरा कोई भी इस तरह से करके more than 3 करना है आपको अलग-अलग आप वैटन अपने इसे आपसे बना सकते हो circle करके ओके student तो यह अपने आप कर सकते हो now question number यही आपका 1 था 5 marks का complete हो गया now second question पे चलते हैं अब हम question number 2 में दिया गया do as directed इसमें आपका A number का question है choose the correct option ठीक है तो आपको यहाँ पे options correct options यहाँ पे select करने हैं तो जैसा कि first question से हम देखते हैं question number 1 में दिया गया which of the following can be used to draw the largest circle तो आपको यहाँ पे option दिया गया है देखो कौन सा largest circle हमें बनाने के लिए यूज कर सकते हो बोल हुआ glass, bucket या port तो सबसे बड़ा चीज कौन सा आएगा यहाँ पे जो circle होगा bucket ठीक है तो answer आजाएगा आपका bucket now second question whose radius is the smallest सबसे कम radius किसका होगा तो option दिया गया tire of ricksa chapati plate या पूरी का तो आप जानते हो सबसे छोटी इसमें से कौन सी होती है पूरी तो पूरी का ही क्या होगा यहाँ पे सबसे smallest radius होगा तो यहाँ पे then third question the measure of circle is based on what जो circle का measure होता है उसको हम measure करता है किस के उपर depend करता है आप कैसे पहचानते हो कौन सा बड़ा है कौन सा छोटा है तो आप उसके radius के उपर से center से कोई फरक नहीं पड़ता है code से कोई नहीं length से उतना नहीं length क्या measure करोगे किस से radius से पता चलता है हमें तो यह वाला option आजाएगा then question number four में which part of the circle is important for making a wheel अगर तुम्हें एक wheel बनाना है तो कौन सा इस important part होगा center या radius या code या length तो answer आएगा center क्योंकि center में ही wheel का main point होना चाहिए radius तो कितना बड़ा चोटा आप बना सकते हो wheel code भी कोई माइने नहीं रखता है वो भी बड़ा चोटा हो सकता है length भी ठीक है तो answer क्या आजाएगा आपका a center question number five how many centers can be there in a circle एक circle में कितने center होते हैं अब आपको पता है कोई भी circle हो एक उस circle में एक circle में एक ही center possible है तो answer आएगा one ओके now question number two का a complete हो गया question number three देखते हैं अब आपको यही आपको समल्लो दिया गया था इसमें एक ही question था five question यह five marks के थे now question number यहाँ पर three देखते हैं question two complete question number three में दिया गया है draw a circle आपको circle बनाना है बट यहाँ पर bracket जैसा बोला गया हो ऐसा draw a circle using a pencil only सिर्फ आप अपने pencil से भी बनाना है आपको circle तो किस तरह से बनाओगे ऐसे आप बना दोगे इस तरह से यह इस तरह से सिर्फ यह pencil की होज़े help से ठीक है now second आपको यहाँ पर box में लिखा है draw a circle using a pencil and an object कोई भी आप pencil से pencil ले लो एक और एक object ले लो जैसे कि कोई भी round से circle का जैसे कि आप coin ले सकते हो ठीक है दूसरी भी कोई चीजे ले सकते हो तो उसके help से आपको यहाँ पर बनाना है coin रखके तो second में वैसा बनाना है आप इस तरह से बना सकते हो then third है draw a circle using a compass and a pencil compass मतलब rounder आपको rounder के help से क्या बनाना है एक circle बनाना है इस तरह से आप बनाओगे तो अगर इस तरह से आप बनाते हो तो इसमें क्या आएगा तुम्हारा एक यहाँ पर center point भी दिखेगा ठीके तो यह आपका question number third का first complete हुआ now question number third का यहाँ पर second question आपको दिया गया इसको देखो इसका answer find करते है question number second oh sorry third का second दिया गया so the center and radius of circle by circle drawn by compass आपको compass से एक क्या बनाना है मतलब वो जो rounder है उससे आपको एक circle बनाना है then आपको उसका यहाँ पर radius and center बताना पड़ेगा ठीके तो आप देखो यहाँ पर एक circle कुछ इस तरह से हम बनाएंगे और इसका center इस तरह से बता जेंगे जैसा कि मैंने यहाँ पर बताया हुआ है ठीक है इस तरह से एक जगा आप यहाँ पर बता दोगे उसके बाद क्या बनाओगे आप यहाँ पर आपको एक radius मतलब center से लेके किसी भी एक point पर यहाँ पर attach कर दोगे जो circle का point है circle के boundary पर कहीं पर भी join कर दोगे तो इस तरह से join कर दिया मैंने तो यहाँ पर आपको इस तरह से write कर देना है यह आपका क्या हो गया center ठीक है इस तरह से center लिख दोगे और यह क्या हो गया radius यह आप बता दोगे radius ओके student तो यह आपका question number 3 complete होता है जिसका A and B दोनो complete हो गया now question number 4 पे चलते है question number 3 तक हमने 15 mark complete कर लिया पूरा-पूरा अच्छे से now question number 4 पे question 4 में आपको दिया गया do as directed ठीक है तो do as directed इसमें आपको 2 question दिया गये A and B then first question इसमें A में है fill in the color in 1 by 2 मतलब half part of the picture and make the thick with the pencil आपको यह pictures दिये गये यहाँ पे इनको क्या करना इसके half part मतलब आधे भाग को तुमें color करना है और जिसको color करोगे उसको इस तरह से pencil से इस तरह से dark भी कर देना है suppose यहाँ पे आपको दिये गये तो 4 box का half कितना होता है you know that 2 box होगा तो इस 2 box को आपको यहाँ पे color करना है इस तरह से पहले आप color कर दोगे color करने के बाद क्या करोगे आप इसके boundary पर इस तरह से आप उसको pencil से इस तरह से dark कर दोगे ठिक बना दोगे boundary को ते यह आपका होगया question number 4 का A का पहला figure का second में भी आपको इस तरह से करना है पहले क्या करोगे इस तरह से इस तरह से आप कर सकते हो, then third figure है, third figure में क्या आपको देखो, total six है, six में से आप क्या करोगे, इस तरह से three part को आप color करोगे, चाहे left वाले को, चाहे right वाले को, तो यह आपका question number, यह का complete हो गया answer, now, b में देखते हैं, b में क्या बो लगया है, यह जो आपको यहाँ पे square दिया draw four equal part, पहले तो इसके आपके four equal part बनाने है, then fill the color in one by four part of the square given, तो इस square के one by four part में, मतलब four में से one part में आपको क्या करना है, color करना है, तो कैसे करोगे, इस तरह से आप यहाँ पे कर दो, और यहाँ पे आप कर दो, तो four part बन जाएगा, ठीके, तो यहाँ पे देखो, इस तरह से आप, एक इधर से lining, एक इधर से lining, करोगे तो four part बन जाएगा, यहाँ पे, अब इसमें से हमें एक part को circle करना, one by four part बोला है, इसलिए one part ही आएगा, four में से, तो कोई भी एक part को आप इस तरह से, अच्छे से color कर सकते हो, pencil से, ठीके, तो यह आपका question number four का, be complete हो गया, now, last question चलते हैं, देखते हैं, अब, okay student, तो अब अगर अभी तक आपने channel को नई subscribe किये है, please, first of all, channel को subscribe कर दीजिए, and bell icon को press कर लिजिए, जिससे आपको हर एक video का notification मिलता रहे, okay student, तो question number four तक हमारा complete हो गया, आप video को share कीजिए, हम चलते हैं, question number five पे, question number five आपको दिया गया है, answer the question based on the table given below, यह आपको table दिया गया, इस table case आप से, एक side आपको object, मतलब fruit दिया गया है, उसके right side price of one kg, इन rupees में, मतलब जो भी यहाँ पे fruits है, उनका one kg का price दिया गया, तो apple 100 rupees है, orange 50, banana 40, pear 60, and custard apple 80 rupees की लिए, तो आपको यहाँ पे four questions दिख रहे हैं, इन four questions का हमें answer देना है, ठीक तो यहाँ पे मैं आपको अच्छे से question का answer, यहाँ पे write करवाता हूँ, देखो, तो सबसे पहले questions क्या थे, question number one, तो दिया गया, find out the price of one by four kg apple, one by four kg apple का हमें price find करना है, तो कैसे find करोगे, answer देखो, the price of one by four kg apple is equal to one by four multiply by, क्या कर दोगे, one kg price जितना था, उसका apple का तो 100 था, 100 से आपने multiply कर दिया, तो आप देखो, इस तरह से आया, आपका, one by four multiply by 100, अब इसको cut कर दो, four one जा, four, four twenty जग, यहाँ पे 25 जग क्या होता है, आपका 100, तो 25 into one बचा क्या 25, तो answer आपका आजाएगा, यहाँ पे 25 रूपीज, ठीके, यह आपका answer हो गया, now, second question देखते है, second question में क्या बोला गए आपसे, how many kg custard apple can be brought, bought from the price of one kg banana, one kg banana के price से, आप कितना kg custard apple bought, यहाँ पे खरिश सकते हो, तो पहले देखते है, one kg banana का price कितना है, one kg banana का price है, 40 रूपीज, बट कस्टड एपल का कितना है, one kg का 80 रूपीज है, ठीके, तो इसको हम इस तरह से करेंगे, 40 रूपीज यहाँ पे, one kg banana का price है, 40 रूपीज, तो यहाँ पे आपको देखो, अब उल्टा, तो for 80 रूपीज प्राइज, one custard apple आ रहा है था, तो हमारे पास है कितना, 40 रूपीज, क्योंकि यह apple के price से हमें खरिदना है, तो 40 रूपीज प्राइज में कितना custard apple आएगा, how much, question mark कर दिया, then is equal to, आप लिखोगे, 40 into one divided by 80, मतलब यहाँ से, यहाँ multiply, आप cross multiply, divide, तो इस तरह से 40 multiply by one divided by 80 लिख दिया, now 41 जा 40, 42 जा क्या हो जाएगा, 80, तो बचा क्या यहाँ से, one यहाँ से two, तो one by two custard apple, one by two custard apple मतलब half है, half हाफ करीज सकते हो custard apple, ठीक है, तो यहाँ पे आएगा, one, मतलब हाफ केजी, ठीक है, half केजी आएगा, one half केजी, तो क्या लिखोगे, one half केजी, यहाँ पे, one half, one half केजी, और the custard apple can be bought from the price of one केजी, ठीक है, आदा केजी, half केजी आपको, तो यह आपका हो गया question number five, कि second question, now question number three देखते हैं, question number three में आपको बोला गया है, how much is the price of three by केजी बनाना, three by four केजी और बनाना का प्राइज आपको बताना है, one केजी का बनाना का प्राइज 40 है, तो three by का कितना, आप इससे multiply कर दो, one केजी बनाना प्राइज is equal to 40 रूपीज, then आपका three by four बनाना प्राइज is how much, then question marks, तो क्या करोगे, multiply देखो, three by four, इस तरह से आएगा, three by four, multiply by 40, इसको कट करो, four बन जा four, four four जा कितना हो जाएगा, four ten जा, यहाँ पर four ten जा 40, तो ten आ गया, ten into 30, कितना आएगा, 30 रूपीज, इस तरह से आप कर सकते हो इसको, ओके, तो यह आपका हो गया, question number three complete, जो इसका answer कितना आया, 30 रूपीज, now question number four देखो, question number four में बोला गया, how many rupees have to paid for buying half kg of orange and three quarters of pier, आपको आधाग लोग वहाँ पर orange लेना है, and three quarter मतलब आपको 800 गराम याप पीर्स करना है, कितने पैसे लगेंगे, तो half kg देखो, half kg इस तरह से लिखोगे, half kg of orange plus three quarters of pier, तो half kg मतलब one by two, one kg का कितना है, 50, आप इस तरह से लिख दोगे, तो देखो, यह आप इस तरह से लिखोगे, one by two, आप one kg का 50 था, तो multiply कर दो, plus three by four, then multiply किया है, one by pier का कितना था, 60 rupees multiply, यह two से यह 50 कटेगा, तो 25 आएगा, four से यह कटोगे, यहाँ पे, तो किस से आएगा, 15, तो देखो, यह 25 plus 15, 3 जा 45, इस तरह से लिखोगे, 25 plus 15, 3 जा 45, दोनों को add करना है, बाद में, तो answer कितना आजाएगा, आपका यहाँ पे, देखो, add करो, तो answer आए, आपका 70 rupees, तो 70 rupees लगेंगे, अगर आप half kg orange, एंड वो three quarter of year, बाइ करते हो, तो यहाँ पे हमारा standard fourth का, unit test five complete होता है, अच्छे से 25 marks का, तो अब इस चैनल को subscribe कर लिजिए, एंड बेल आइकन को press कर लिजिए, और इस वीडियो को सभी के साथ share कीजिए, Thank you very much.